नमस्कार नेपाली मित्रों, दोस्तों 2027 में जब आप नेपाल को देखेंगे तो आपको बहुत खुशी होगी, क्योंकि तब तक नेपाल में काफ़ी हद तक विकास हो चुका होगा। और आप तो जानते ही हैं कि हम भविष्य में नेपाल में क्या होगा, ये चीज़ें पहले ही बता देते हैं। तो 2027 में जब आप नेपाल को देखेंगे तो आपको बड़ी खुशी होगी और कहीं गर्व भी होगा, क्योंकि तब नेपाल में काफ़ी हद तक विकास हो चुका होगा। और किन किन चीज़ों का विकास हुआ होगा, ये हम अभी आपको वीडियो में बता रहे हैं, क्योंकि जिन परियोजनाओं की हम बात कर रहे हैं वो 70 परसेंट लगभग पूरी हो चुकी, कोई पिचहत्तर परसेंट पूरी हो चुकी है। यानी 2027 तक आपको नेपाल एक विकसित देश की तरह मिलने वाला है। पूरा विकसित नहीं दोस्तों, लेकिन कुछ हद तक विकसित मिलेगा। इनमें आपकी परियोजना नंबर एक तापलेजुंग से दारचूला तक सड़क मार्ग, जिसका काम पिचहत्तर परसेंट लगभग पूरा हो गया है। अब आप खुद सोचिए कहाँ रह गया सिक्किम के पास तापलेजुंग और कहाँ रह गया उत्तराखंड के पास दारचूला, यानी पूरब पश्चिम इतना लंबा सड़क मार्ग है ये, जो कि नेपाल के विकास में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा। अब है दूसरा हुलाकी राजमार्ग है एक, ये भी पूरब पश्चिम का ही है। और दोस्तों इसकी विशेषता क्या है कि तराई के जो दूर दराज के गांव हैं उनसे भी ये कनेक्ट होगा। झांपा से कंचनपुर, इसका भी काम 70 परसेंट लगभग हो गया है। और तीसरा है दोस्तों सुनकोसी मरीन डाइवर्सन डाइवर्सन सिंचाई, ये सिंधुली, बारा, धनुषा, मोतरी, रौतहट, सरलाई, यानी लगभग सवा लाख हेक्टेयर भूमि को पानी देगा। और तराई की अगर सवा लाख भूमि को हेक्टेयर भूमि को पानी मिलता है तो जबरदस्त अनाज की पैदावार होगी, यानी जो भारत पे आपकी निर्भरता है वो बहुत घटेगी। यानी सुनकोसी मरीन डाइवर्सन जो है ये बहुत जरूरी है नेपाल के लिए। आप देखिएगा जब ये चालू होगी तो आपका भारत से जो अनाज आयात करते हैं उसमें कमी आएगी और 100 परसेंट आएगी, गारंटी। देखिए हम ऐसे ही गारंटी नहीं देते, अच्छे से छानबीन कर लेते हैं और तब गारंटी देते हैं। अगला है आपका फास्ट ट्रैक काठमांडू से निजगढ़। अब काठमांडू से निजगढ़ जाने में लगभग सात घंटा लगता होगा और जब ये फास्ट ट्रैक बन जाएगा तो मुश्किल से ये बहत्तर किलोमीटर का रूट है, यानी अपनी गाड़ी से आदमी जाएगा तो एक घंटे में निजगढ़ पहुंच जाएगा काठमांडू ललितपुर से।
अब सोचने वाली बात है कि सात घंटे का रास्ता केवल एक या डेढ़ घंटे में हो जाएगा। ये भी अपने में एक बहुत बड़ी सफलता है नेपाल के लिए। क्या होगा जब ढुवानी खर्चा कम होगा तो सामान का रेट घटेगा, यानी इससे भी जबरदस्त फायदे होने वाले हैं नेपाल को। देखिए कुछ भी हो, लेकिन जिन जिन लोगों ने नेपाल को चलाने वाली जो शक्तियां हैं, उन्होंने ये जो परियोजनाएं बनाई हैं, गजब की परियोजनाएं बनाई हैं और इनको जल्दी से जल्दी नेपाल में चालू होना चाहिए। क्योंकि जब हमने इस पे अच्छे से रिसर्च किया तो हमें एक चीज़ साफ नज़र आ गई कि ये नेपाल को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में उठाए गए बहुत बड़े कदम हैं। अब इन परियोजनाओं पे किन लोगों ने काम किया, किसने दिमाग दिया, उनके लिए एक सलूट नेपालियों की तरफ से जरूर बनता है। अब अगला है, आपको पता है नेपाल में 228 जगहों पर जो छोटी-छोटी नदियां हैं, विचार किया गया है कि इन नदियों में भी छोटे-छोटे डैम बनाएंगे। आपको पता होना चाहिए कि चाइना में पिचानबे हजार डैम हैं, ठीक है, और दूसरा नंबर है अमेरिका का। अमेरिका में कितने हैं? केवल पचपन सौ। सोचिए चाइना में कितने? पिचानबे हजार डैम है चाइना में, और अमेरिका जो दूसरे नंबर पे है डैम बनाने में, उसके पचपन सौ डैम है। अब सोच लीजिए चाइना कितने आगे डैम बनाने के मामले में। उसने छोटी छोटी नदियों पर भी डैम बना दिए, एक किलोवाट लाइन निकाल दे रहा है, दो किलोवाट छोटी सी नदी आएगी कहीं पे हल्की सी, उसमें भी वो छोटा सा डैम बना देगा। तो ये इसी प्रकार 228 परियोजनाओं की बात हुई है नेपाल में, जिन पे छोटे मोटे डैम बनेंगे। यानी ये भी एक जबरदस्त सफलता हो जाएगी फ्यूचर में नेपाल के लिए। तब नेपाल का सपना अस्सी हजार मेगावाट का पूरा बिल्कुल हो सकता है। अस्सी हजार छोड़िए, पचास हजार मेगावाट लाइट भी बनती है तो नेपाल के पास खूब पैसा आ जाएगा। अरुण जो तीसरा है, अरुण तीसरा, इसका भी लगभग सत्तर परसेंट काम पूरा हो गया है और 12 किलोमीटर की सुरंग मार्ग है, लगभग वो भी बन ही गया है। एक परियोजना है आपकी बूढ़ी गंडकी, ये भी दोस्तों बहुत बड़ी परियोजना है, दो खरब सत्तर अरब रुपए की। इसकी जो झील होगी वो 50 स्क्वायर किलोमीटर होगी। आपको पता होना चाहिए उत्तराखंड में टेहरी डैम है जो भारत का सबसे बड़ा डैम है, उसकी जो झील है वो है 60 स्क्वायर किलोमीटर। और नेपाल में जो बूढ़ी गंडकी की झील होगी ये 50 स्क्वायर किलोमीटर होगी। यानी कह सकते हैं ये भी साउथ एशिया का बड़े डैम में एक माना जाएगा या होगा। अब एक परियोजना है आपकी नागढुंगा, ये दोस्तों लगभग 20 महीने में ये चालू हो जाएगी।
यानी हमें जो 2027 का नेपाल दिख रहा है वो काफ़ी विकसित दिख रहा है, पर हमें दो तरीके का नेपाल दिख रहा है, एक विकसित नेपाल लेकिन अस्थिर नेपाल, राजनीतिक अस्थिरता। देखिए क्या होता है दोस्तों, राजनीतिक अस्थिरताएं होती है देश में, लेकिन देश को चलाने वाले जो ऑफिसर होते हैं, शक्तियां होती हैं देश को चलाने वाली, वो काम करती रहती है। इस कारण क्या होता है, देश में विकास होता रहता है, भले ही राजनीतिक कितनी भी अस्थिरता हो। और जो 2035 में नेपाल होगा वो कुछ दूसरे ढंग का नेपाल होगा। उस समय तक नेपाल में राजनीतिक अस्थिरता बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक, गृह युद्ध की भी संभावना होगी, लेकिन विकास काम होते रहेंगे। देखिए गृह युद्ध की संभावना भारत में है, पाकिस्तान में भी है ही है, बांग्लादेश में भी है ही है, और नेपाल में भी गृह युद्ध की संभावना है। आपको नहीं पता है, आप सोचते होंगे कि शायद नहीं है नेपाल में गृह युद्ध की संभावना, बिल्कुल है। जब दो शक्तियां, बड़ी शक्तियां टकरा रही, अमेरिका और चाइना, तो जो छोटे देश होते हैं उन पे इसका असर जाएगा ही जाएगा, कंफर्म है बिल्कुल। 2035 तक नेपाल में लोकतंत्र पूरी तरीके से खतरे में आ सकता है, यानी एक पार्टी शासन की बात हो सकती है और बहुत सारे नेपाली लोग सड़कों पे प्रोटेस्ट करने लग जाएंगे कि हमें लोकतंत्र शासन प्रणाली नहीं चाहिए, या तो कम्युनिस्ट चाहिए या मोनार्की चाहिए। और यही सबसे बड़ा कारण होगा नेपाल में गृह युद्ध का, गारंटी दे रहे हैं हम। आपको अपने देश के बारे में पता नहीं है जितना कि हमें ज़्यादा पता है कि भीतर भीतर क्या चल रहा है। हमने आपको क्लियर बता दिया है कि भारत में भी फ्यूचर में एक बड़ा गृह युद्ध हो सकता है हिंदू और मुस्लिम के बीच में। नेपाल में जो गृह युद्ध होगा उसकी संभावना इसलिए बनी हुई है कि नेपाल में कुछ लोग लोकतंत्र का विरोध कर रहे हैं, ठीक। तो जो लोकतंत्र का विरोध कर रहे हैं वो है चाइनीज सपोर्टर लोग, और जो लोकतंत्र को बचाना चाहते हैं वो है अमेरिकन सपोर्टर लोग। यानी दो बड़ी शक्तियों का टकराव नेपाल में साफ दिख रहा है और ये टकराव आने वाले 10 साल में इतना बढ़ जाएगा कि नेपाल की जनता ही आपस में लड़ने लग जाएगी। दोस्तों हमें यही नजर आ रहा है, इस पे ऐसा करते हैं, एक विस्तृत तौर पे एक वीडियो बना के आपको बताते हैं कि साउथ एशिया में कितने देश गृह युद्ध की चपेट में आने वाले हैं आने वाले 10 साल में, जो भी हो। लेकिन 2027 तक आप नेपाल को जो देखेंगे तो एक आपको काफी विकसित नेपाल मिलेगा। धन्यवाद।